जन सेना प्रमुख पवन कल्यान ने तेलुगू देशम पार्टी से अपने गठ जोड पर YSR कॉंग्रिस प्रमुख और आंदरप्रदेश के सीम जगन मोहन रेडी के बयान का जवाब देते हुए कहा कि गठ जोड को कभी हलके में नहीं लेना चाहिए क्यूंकि छोटी राज समीती की मिसाल देते हुए बताया कि AIMIM सिर्फ साथ विधान सवा और एक लोग सवाज छेत्र तक ही सीमित है लेकिन उनका दबदबा पूरे मुल्क में है जिस वजा से आज भारते राजनीती में AIMIM का महदवपून किरदार है अरुस्तानां तोटी देसम वंता MIM आवलोचिना विधानां नच्चीना नच्चक पोईना MIM उक्कोडा एवडु नियोच्क वरक्गा वाले प्रजल निलबड़िते वाले प्रस्तावान वाले इम्पार्टेंस अट्लागी मुंदे MIM दे TRS व 막 अपपुडी तलंगाना रास्टर समिथी इपड़ी बारत रास्टर समिथी चाला तक्कूवा आरुस्ताना वलोँ 7 थानओलन MLL गेखिल्द्च कोनी अध अंचिल अचिल अचिल गे पेरिगी alliyains ल Shield पेट्च कोनी आंद्रप्रदेश के सीम जगन मोहन रेडी ने एक्टर से राजनेता बने पवन कल्याण को पैकेज इस्टार और चंदरबाबु नाइडू का गोदलिया बेटा कहते हुए कहा कि उनकी पाटी वेंटीलेटर पर है उन्होंने पवन कल्याण पे तेलगु देशम पाटी के लिए पैकेज के लिए काम करने का आरोप लगाते हुए कहा कि पवन कल्याण ने अपनी पाटी चंदरबाबु नाइडू को होल सेल में बेच दी है जगन मोहन रेडी ने बाप टला जिले के निजाम पटनम में एक जन सबा को संबोधित करते हुए कहा कि टीडीपी और जन सेना में 175 सीटों पर सुतंत्र रूप से चुनाव लढ़ने की हिम्मत नहीं है लेकिन राजनेतिक अस्तित्व के लिए गटबंदन बनाने की कोशिश कर रहे हैं बता दे 2024 में जहां लोकसबा के चुनाव होने हैं तो वहीं आंदरपरदेश में भी विधानसबा चुनाव होगा और इसी को लेकर पक्ष और विपक्ष एक दूसरे पर जम कर निशाना साध रहे हैं